उत्तर प्रदेश चनरलिस्ट एसोसीशन देवन इकाई के अध्यक्ष अश्वनी गर्ग ने व्रक्ष बातो अभ्यान के अंतरगत दूसरा व्रक्ष अपनी मित्र प्रत्रकार साथी सुधीर भारद्वाज को दिया और कहा कि सभी को व्रक्ष लगाने चाहिए व्रक्ष हमें ऑक्सिजन और जीवन देते हैं उन्होंने कहा कि प्रशास्मिक अधिकारियों से लेकर आम व्यक्ति को भी व्रक्ष लगाने चाहिए जीवन को स्वस्त रखने का एक ही तरीका है केवल व्रक्ष व्रक्ष होंगे पचास पेड़ पूरी होने के बाद 20 व्रक्ष नीम के लगाऊंगा और इस गड़ी को आगे बढ़ाता रहूँगा इस अफसर पर महताब आजाद, क्यूम अली, आसित सागर, अंकित तायग, असत सिद्य की आरी मौजोद रहे, रिपोर्ट अंकित जैन यह सपतहा चल रहा है, वरक्ष रोपन के उसमें मैंने निर्ने लिया है कि मैं पचास पेड़ अपने मित्रों को बाटूगा ताकि वो अपने घर में, अपने आंगन में यह पेड़ लगाएं, कल मैंने वरिष्ट पत्रकार जो हैं अमारे शहर के जीने हमने गुरू की चोटे से थे हम जब से हमारे सखाएं, आज मैंने दूसरा पेड़ इनको दिया है, ताकि अपने आंगन में उस पेड़ को लगाएं, और वो पेड़ हरा बरा होकर इनके पूरे परिवार पर अपनी छाओ, अपनी करपा दरश्टी बनाएं, पेड़ लगाने से बहुत सारे लाब होते हैं, जैसे कि छाओ मिलती है, ऑक्सिजन मिलती है, घर में पसू जो होते हैं, दुधारू पसू उनको आप महापर बानते हैं, उनके उपर भी छाया रहती है, और परिवार में बहुत सारी बिमारियां जो है, वो दूर हो जाती हैं इस तरह के पेड़ से, आगे अबलकि मेरा ये भी है कि मैं 20 पेड़ और इन 50 के बाद नीम के जो हैं वो इन लोगों को दूँ, ताकि आंगण में बहुत अच्छा उसका परभावरा है, तुछ अपील भी करेंगे, अपील यही है कि हर व्यक्ति को पेड़ अपने आंगण में लगाने चाहिए, मैं सभी आम जनता से और परसासनी का धिकारियों तक से यही अपील करूँगा, कि सभी जितने अधिक से अधिक व्रक्ष जो आधर्णिय मुख्यमंत्री जी ने भी कहा है कि व्रक्ष लगाने से आपको कल कागज भी लकडी भी सब पैदा होगी उस चीज से, व्रक्ष है तो हमारी बेजान है व्रक्ष नहीं है तो हम बेकार है बेजान है